कोई भी त्यौहार हो तो सबसे पहला नंबर खीर का आता है। यही आता है मन में कि चलो खीर बना ली जाए। खीर एक ऐसा डिज़र्ट है कि सभी को बहुत पसंद होता है और बन भी बहुत आसानी से जाता है। तो आज मैं बनाऊँगी खीर। ना ही खोए का इस्तेमाल करेंगे, ना कंडेंस मिल्क का, ना ही मिल्क पाउडर का। और दानेदार रबड़ी जैसी खीर बनके तैयार होगी और एकदम कम टाइम में बनके ये मज़ेदार सी खीर तैयार हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो आइए चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने चावल ले लिए हैं। तो आप खीर के लिए कोई से भी चावल ले सकते हैं। आप डेली में जो चावल खाते हैं वो भी बासमती राइस भी ले सकते हैं। तो यहाँ मैंने हाफ़ कप से थोड़े से कम चावल लिए हैं, उसको धो के तीन चार पानी से और सोख होने के लिए भिगा के रख दिया है। अब हम आ जाते हैं चूल्हे की तरफ़। तो यहाँ मैंने एक हैवी बॉटम का बर्तन लिया है, उसमें थोड़ा सा पानी डाला है और डेढ़ लीटर दूध डालेंगे हम इसमें और इसको चलाते हुए गर्म करेंगे। अब हम इसको एक दूसरे चूल्हे पे शिफ्ट कर देंगे और इधर एक फ्राई पैन ले लेंगे। स्लो कर देंगे चूल्हा और इसको दूध को जो है दूसरे चूल्हे पे शिफ्ट कर देंगे। तो इधर मैंने एक फ्राई पैन ले लिया है और उसमें एक चम्मच देसी घी डाला है। घी जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हम इसमें कटे हुए बादाम, पिस्ते, काजू और चारोली ये सब इसमें शामिल कर देंगे। अब इसको लगातार चलाते हुए कुछ चंद सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे और गैस को मीडियम रखेंगे क्योंकि पिस्ता बहुत जल्दी से जलने लगता है और काजू भी बहुत जल्दी से कलर चेंज कर देता है। तो हम उसको फ्राई करके मैंने निकाल लिया। अब इसी में जो जितना घी है उसमें हम ये चावल फ्राई करेंगे जो हमने धो के रखे थे। तो चावल को भी हम मीडियम पे रखेंगे फ्राई करने के लिए, हाई फ्लेम नहीं रखेंगे और लगातार चलाते हुए इसको भी एक से दो मिनट के लिए हम फ्राई करेंगे। चावल का कलर नहीं चेंज करना है हमें, बस हल्का सा एक खुशबू, सौंधा सौंधा सा खुशबू जो आ जाती है, सौंधापन जो आ जाता है, बस वही लाना है। इसके लिए हम चावल को फ्राई कर रहे हैं इसमें। एकदम कम घी डाला है, एक चम्मच घी में इसको मेवे को और इसको दोनों को मैंने फ्राई कर लिया है। अब इसको ठंडा होने के लिए साइड में रखेंगे। ये फ्राई हो चुके हैं। अब फिर वापस से हम आ जाते हैं दूध की तरफ़। तो यहाँ मैंने तीन इलायची डाल दी है, सफ़ेद इलायची, मुँह खोल के डाल दिया इलायची की खुशबू खीर में बहुत अच्छी लगती है। और लगातार इसको चलाते रहेंगे। और ये देखिए अच्छा सा दूध जो है बॉयल होने लगा है। अब हमने जो चावल लिए थे अभी फ्राई करके, उसका मैंने पेस्ट बना लिया है, दरदरा सा पीसा है, थोड़ा सा दूध डाल के उसको पीस लिया है। अभी चावल हम खीर इसमें दूध में डाल देंगे।
तो दूध में चावल डालने के बाद इसको लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो चावल नीचे बैठते ही चिपकने लगेंगे। तो खीर जल जाती है अगर तो उसका मज़ा ख़राब हो जाता है तो इस, इसका हमें ध्यान रखना है। तो थोड़ा सा चावल उसमें बचा था, मैंने थोड़ा दूध डाल के वो भी इसमें डाल दिया है और फिर लगातार इसको चलाते रहेंगे। गैस को मीडियम रखेंगे, हाई नहीं रखेंगे। तो देखिए खीर अच्छे से पकने लगी है। मैं इसमें शक्कर डालेंगे शक्कर मैंने ली है हाफ़ कप से थोड़ी सी कम। तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से शक्कर ले सकते हैं, जितना मीठा पसंद करते हैं उस हिसाब से डाल लीजिए। और इसको वापस से चला देंगे शक्कर डालने के बाद। तो शक्कर डालने के बाद थोड़ा सा ये पतली होने लगती है। अब इसमें मैंने डाला है काजू का पाउडर। तो मैंने थोड़े से एक मुट्ठी काजू लिए थे, उनको मिक्सर जार में डाल के पाउडर बना लिया है, वो इसमें डाल दिया है। काजू डालने के बाद भी हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। काजू भी बहुत जल्दी से चिपकने लगता है तली में, तो वो भी जले ना, इसलिए हम इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे। तो जैसे ही देखिए अभी खीर जो है गाढ़ी होना शुरू हो गई है। तो काजू पीस के डालने से और चावल इस तरह से डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अच्छा, मैं वो क्लिप लेना भूल गई जिसमें मैंने बादाम पिस्ते फ्राई किए हुए इसमें ऐड किए थे, तो मैंने डाल दिए हैं बादाम पिस्ते सब, जितने भी ड्राई फ्रूट्स थे सब डाल दिए और थोड़ा सा मैंने इलायची पाउडर डाला है और इसको लगातार चलाते हुए वापस से पकाएंगे थोड़ी देर। तो खीर हमारी मज़ेदार सी तैयार हो चुकी है। ठंडी होने के बाद ये और गाढ़ी हो जाएगी। हम गैस को ऑफ़ करेंगे और खीर को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसको सर्व कर देंगे। तो गैस को ऑफ़ कर दिया है मैंने, ठंडा होने का इंतज़ार करते हैं, फिर इसको सर्व करते हैं। तो देखिए इधर खीर को मैंने बाउल में निकाल दिया है, सर्व कर दिया। थोड़ा सा सजा देंगे अच्छा सा प्रेजेंटेबल दिखाने के लिए, और कोई भी त्यौहार पे जब बनाते हैं तो थोड़ा सा अच्छा सा सजा ही देते हैं उसको। तो देखिए ये मज़ेदार सी खीर तैयार है। रेसिपी कैसी लगी तो ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करिएगा, शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में। और थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।